मेरा गाँव मेरा देश, देखते रहिए Aap Ka Sandesh. ताजा खबरों के साथ हवा सिंह चहल। हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं हवा सिंह चहल, संपादक Aap Ka Sandesh. दोस्तों, सबसे पहले जो आजकल सबसे बड़ा मुद्दा है वो है किसान आंदोलन। और किसान आंदोलन के साथ ही यहाँ हरियाणा में तीन निगमों के चुनाव हुए थे, जिनमें से दो में भाजपा जजपा हार गई है। ये गठबंधन की जो सरकार चल रही है, इसने अपनी सीटों बंटवारा किया था और तीन में से दो निगम में चुनाव हार गई। पंचकुला में जरूर इनको राहत मिली, क्योंकि वहां पहले कांग्रेस का मेयर था और अब उन्होंने अपना बना लिया है, यानी भाजपा जीती है। अंबाला में भाजपा का था, वो गंवा दिया इन्होंने। वहां जो विनोद शर्मा थे पूर्व मंत्री, उनकी घरवाली शक्ति रानी वो जीती है, जिन्होंने हरियाणा जन चेतना पार्टी बना रखी है। और बाकी तीनों पालिकाओं में निर्दलीय चेयरमैन बने हैं और निर्दलीय भी हैं तो कहीं ना कहीं समर्थक ही, कोई किसी नेता का समर्थक है, कोई किसी नेता का। तो कुल मिलाकर ये मिला जुला हा असर हुआ है, लेकिन कांग्रेस कुछ फायदे में रही है, क्योंकि कांग्रेस ने और ये जो शक्ति रानी जीती हैं, ये ज़्यादा वोटों जीती हैं। और परसेंटेज वोटों की देखें तो रेवाड़ी में भी थोड़े से वोटों से मैं भाजपा की पूनम जीती है और इधर कंवर सिंह निर्दलीय जीते हैं धारूहेड़ा पालिका में, वो भी बहुत ही थोड़े वोटों, छह सौ बत्तीस वोटों जीते हैं। और जो पूनम है ये रेवाड़ी से, ये भी कुल दो हजार और सतासी वोटों से ही जीत पाई हैं। इधर सांपला पालिका में पूजा, जो कि बताते हैं नंबरदार, वो हुड्डा साहब का ही समर्थक है, तो वो जीता बताया है। उसके पूजा है जो उसके घरवाली, वो जीती है उनकी धर्मपत्नी, और वो चार हजार दो सौ छह वोटों से जीती है।
तो ये एक बड़ी जीत है, क्योंकि वोट सांपला में तो थोड़े ही हैं। और उकलाना पालिका में खास बात यह रही कि सरकार का जो जेजेपी का गढ़ बताते थे, वहाँ पर सुशील जीते हैं वो चेयरमैन पद के लिए, वो निर्दलीय हैं और चार सौ उन्नीस वोट से उन्होंने जेजेपी उम्मीदवार को हरा दिया। वहाँ भी वोट ज़्यादा नहीं थे और ज़्यादा वोट थे सोनीपत में। वहाँ बहत्तर हज़ार एक सौ अठारह वोट लेकर और ये कहें कि हुड्डा साहब की ही वहाँ जीत हुई है और तेरह हज़ार आठ सौ सत्रह वोटों से उन्होंने भाजपा को हराया है। इधर अम्बाड़ा में भी शक्ति रानी है जो विनोद शर्मा की धर्मपत्नी है, उन्होंने आठ हज़ार चौरासी के अंतर से भाजपा को हराया है। और वंदना शर्मा थी भाजपा की भी, वो भी बड़ी मशहूर कैंडिडेट हैं। तो इन दोनों शर्मा कैंडिडेट में ही मुकाबला वहाँ रहा। तो ये मिला जुला है, इसमें दोनों संतुष्ट हैं। हुड्डा साहब कह रहे हैं भाई हमने प्रदर्शन पहले से बेहतर किया है। उधर से जो भाजपा के धनखड़ साहब हैं अध्यक्ष, वो भी कह रहे हैं कि हमें ज़्यादा नुकसान नहीं हुआ। तो ये मिली जुली प्रतिक्रिया वहाँ से आ रही है। और अब लिए चलते हैं आपको किसान आंदोलन की तरफ। तो कल दिल्ली में काफ़ी लंबी यानी पाँच घंटे तक लगातार सरकार और किसान नेताओं के बीच में बात होती रही और दो जो कृषि बिल के अलावा अन्य बिल थे, पराली का था और बिजली वाला, वो मसला सुलझ गया है। लेकिन ये कहना कि 50 परसेंट समाधान हो गया, वो मैं नहीं मानता 50 परसेंट हुआ है, क्योंकि ये तो एक्स्ट्रा बिल थे और इतने महत्वपूर्ण किसान मान भी नहीं रहे इनको। हाँ, मांग में शामिल जरूर थे ये, और ये तो वैसे भी मतलब वापस होने के ही बिल थे, क्योंकि एक एक करोड़ पराली का जुर्माना एक छोटे किसान पर, ये कोई समझने की भी बात है कि भाई ये तो वैसे असंभव सा था। अब किसी के पास अगर एक एकड़ ज़मीन है और उसको एक इतना बड़ा जुर्माना कर दिया तो कहाँ से देगा वो, दे ही नहीं पाएगा। तो ये तो बिल देर सवेर होने ही थे, इनको इनके साथ जोड़ दिया गया, इसलिए कहते हुए फिफ्टी परसेंट हो गया। ये सिर्फ मीडिया का प्रचार है। फिफ्टी परसेंट जब मानेंगे, जब इन तीन किसान अध्यादेश जो जारी किए गए हैं, जो कानून बना है, इसको जितना परसेंट इसमें से लेंगे या पूरा का पूरा इसको रद्द करेंगे, इससे उस बात का अंदाजा लगेगा। तो दोस्तों, इसमें वैसे तो बहुत स्वार्थपूर्ण बात हुई और सरकार की तरफ से भी कुछ नरमी का रुख दिखाया गया और किसान नेताओं ने भी बड़े ढंग से अपनी बात रखी भी और सरकार की सुनी भी। अब आगामी चार जनवरी यानी नए साल में 2021 की चार जनवरी जो अभी आने वाली है, उसमें फिर से बातचीत हो गई और उन्होंने ये भी स्पष्ट कर दिया है कि भाई ये लंबी प्रक्रिया है कानून की, तो इतना आसान नहीं है इसको वापस लेना। और किसान इस बात पर अड़े हुए हैं कि ये तीनों बिल रद्द करे जाएं। वैसे तो सरकार ने घोषणा करनी है, रद्द हो भी सकते हैं, क्योंकि जो कानून बनता है रद्द करने में क्या दिक्कत है। वही लोग हैं अब भी, कौन सा ये थोड़ा ही सरकार बदल गई, पहले मेजोरिटी थी अब नहीं है, ये तो बात है ही नहीं। उन्हीं लोगों ने पास कराया था उन्हीं में, लेकिन सरकार इस बात में अपनी बेइज्जती महसूस कर रही है कि अगर इनको वापस ले लिया तो सरकार की किरकिरी हो जाएगी और विपक्ष भी हो जाएगा। तो इन बातों को देखते हुए सरकार वापस के मूड में नहीं आ रही। किसान इस बात पर पूरी तरह अड़े हुए हैं कि ये पूरी तरह से रद्द करके नए सिरे से अगर बिल सरकार लेना ही चाहती है तो नए सिरे से फिर किसानों से भी बात की जाए, सरकार के भी उसमें नुमाइंदे हों, विपक्ष का भी कोई आदमी हो, तो इस किस्म की कोई ऐसी कमेटी का गठन किया जाए जो सबकी बात सुन के और नए सिरे से कानून का प्रारूप तैयार करे। तो दोस्तों, यही चीज़ें होती हैं। अब बिना सहमति के जो फैसले किए जाते हैं उनमें बाद में दिक्कत आती है। और ये जो किसान बिल हैं इसमें इसीलिए दिक्कत आ रही है कि ये बिना सोचे समझे और बिना किसी की सलाह मशवरा के सरकार ने एक तरफा फैसला लेकर और ये अध्यादेश जारी करके पास करवा लिए। यही कारण है कि इसमें दिक्कत आई। कुछ विपक्ष हैवी हो गया, कुछ किसानों के ये बिल खिलाफ हैं इस करके भी। लेकिन अब इसमें अमेंडमेंट की बजाय किसान चाहते हैं कि पूरे रद्द करके नए सिरे से ले आओ। और ये कहते हैं भाई इसी में कुछ छोटा मोटा जो फेरबदल होना वो हो जाए। लेकिन किसान भरोसा नहीं कर रहे, क्योंकि बार बार सरकार झूठ बोलकर आंदोलन को उठाती रही है, आंदोलन खत्म करवाती रही है, बाद में वो ढाक के तीन पात, बाद में फिर कुछ नहीं उसका रिजल्ट होता। जाट आरक्षण से लोग सबक ले चुके हैं। जाट आरक्षण में सारी यहाँ भरी गई थी, बाद में कुछ भी नहीं हुआ। तो इस बात को लेकर भी लोग सोच रहे हैं कि वही कहानी बनेगी जो पहले बनती आई है। सरकार हाँ तो भर लेगी, लेकिन सरकार उसको मानेगी नहीं। एक बार आंदोलन उठाने के बाद तितर बितर हो जाएंगे लोग और दोबारा सिर जोड़ना बड़ा मुश्किल होता है। आज माहौल बना हुआ है, किसान भी चाहते हैं कि किसी भी कीमत पर इन बिलों को निरस्त करवाएंगे और विपक्ष भी पूरा अपना दमखम लगाए हुए है, क्योंकि विपक्ष को तो मौका मिल ही जाता है और मिलना भी चाहिए, क्योंकि किसान अकेले होंगे तो फिर दबाव कम बनता है। जब विपक्षी दल पूरा उसको हवा देते हैं या पूरा उनका समर्थन करते हैं तो कहीं ना कहीं वो मदद मिलती है उनको भी। और प्रजातंत्र के अंदर जिस साइड में जनता का रुख होता है, सरकार उस पर सोचने पर मजबूर होती है। तो मैं तो यही कहूँगा कि सरकार को भी अपने ही किसान हैं, अपनी ही सरकार है, अपना ही देश है, अपनी ही ज़मीन है तो सारे संसाधन जब अपने हैं तो क्या दिक्कत है उसको मानने में। लेकिन ये कोई जिद्दी वाली बात नहीं है। अब कहीं कहीं से फर्जी किसानों के संगठन खड़े करके उनसे कहलवाना कि भाई ये हित में है, हित में है, हित में है तो जितने किसान हैं वो नहीं चाहते इस चीज़ को। ये तो यहाँ बैठे हैं जो खेतों वाले किसान हैं, कोई फार्म हाउसों वाले या कोई गमलों वाले जो किसान हैं वो चाहते होंगे इस बिल को, लेकिन जो खेती करने वाले लोग हैं, हम भी सारा घूमते हैं और सारी बातें जाना भाई, सारी चीज़ जो असलियत है वो यही है कि किसान इस टाइम इन तीनों कृषि बिलों के खिलाफ है। ये कह देना कि भाई ये हक में है, ये और है, ऐसा कुछ नहीं है। तो इन बिलों को जो चार तारीख को होना है तो सरकार हो सकता है स्वार्थपूर्ण तरीके से वापस लेने के पर तो किसान अड़े हुए हैं और इनको एज it is रखने में सरकार अड़ी हुई है। लेकिन अब बीच का रास्ता क्या निकलता है, कितनी अमेंडमेंट पर किसान तैयार होते हैं, सरकार तैयार होती है, ये देखने वाली बात होगी और ये देखने के लिए हमें चार तारीख का इंतजार करना पड़ेगा। हाँ, इतना ज़रूर है कि अगर किसानों की मांग पूरी नहीं मानी गई तो इतने जल्दी ये पीछे हटने वाले नहीं हैं। तो सरकार को मेरे ख्याल में जल्दी ही इनसे बात करके और इसको फारिग कर देना चाहिए। तो मेरा इन शब्दों के साथ ये है, अभी तक बहुत शांतिपूर्वक आंदोलन चल रहा है, कड़ाके की सर्दी चल रही है, तो हो सकता है इसमें कई किसानों की जान जोखिम में चली जाए। तो दोस्तों पूरे प्रबंध से रहना, और मैं तो ये कहूँगा भाई खाने पीने में कोई कोताही न रखें। किसी भी किस्म की यहाँ दिक्कत किसानों के पास मुझे नहीं लगता कि, क्योंकि जो हरियाणा के किसान हैं वो भी घरों से अब बाहर निकले हैं और अब आंदोलन और तेज हो सकता है। तो इसलिए सरकार को समय रहते चेतना चाहिए और इनकी मांग को बड़े साधारण तरीके से ही मान लेना चाहिए ताकि कोई ज़्यादा विवाद ना खड़ा हो। तो इन बातों के साथ मैं अगले एपिसोड में आपको कुछ नई बातें बताऊंगा। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद। और दोस्तों, नया साल आने वाला है, मैं आपको आज ही नए साल की आपको शुभकामनाएं देता हूं, क्योंकि नए साल में चंद घंटे बचे हैं। तो आज इस वर्ष का अंतिम दिन है। तो ये साल जैसा भी आपका गुजरा, अच्छा माड़ा जो हुआ, कहते हैं समय जो करता है, भगवान जो करता है वो ठीक होता है। लेकिन हमें कड़वी और मीठी जो बातें हैं, उन यादों के साथ जो गुजर जाता है, वो उसी में सब्र करना होता है। अगर किसी के साथ माड़ा होया तो उसको माड़ा कहा जाएगा, और भाई किसी का अच्छा गुजरा है तो उससे भी हम ये चाहते हैं कि नया साल सबके लिए मंगलमय हो और सबको सद्बुद्धि दे और सबके लिए ही ये फलदायक और अच्छे तरह गुजरे। तो नए साल की शुभकामनाओं के साथ आपका पुनः नमस्कार।
जैसा देश वैसा भेष, देखते रहिए Aap Ka Sandesh हवा सिंह चहल के साथ।